स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ रहे हैं हिंदी ग्रामर का पाठ सात कारक। ठीक है, आइए हम पढ़ें। तो यहाँ पर जो लिखा हुआ है, पढ़ो, समझो और विचार करो, तो इसके, इसे हम पढ़ेंगे पेज नंबर थर्टी में। ओके, तो यहाँ लिखा है, रिक्शा चालक बच्चों उन घर पढ़ने विद्यालय रिक्शे ले जाता है। ऊपर लिखे वाक्य का अर्थ स्पष्ट नहीं हो पा रहा है, क्योंकि इसमें कुछ ऐसी कड़ियाँ छूट गई हैं कि बिना शब्दों का आपस में संबंध नहीं जुड़ सका और वाक्य निरर्थक प्रतीक प्रतीत हो रहा है। आओ छूटी कड़ियों को जोड़कर पुनः लिखें। रिक्शा चालक बच्चों को उसके घर से पढ़ने के लिए विद्यालय में रिक्शे से ले जाता है। ऊपर लिखित वाक्य में रिक्शा चालक, बच्चों, घर, विद्यालय, रिक्शा, इन सभी संज्ञा शब्दों के संबंध ले जाना क्रिया से जुड़े हैं। अतः कहा जाता है कि कारक, अब यहाँ कारक की क्या है, परिभाषा दी है, ठीक है। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से उसका क्रिया या वाक्य के अन्य शब्दों से जुड़ने का संबंध प्रकट हो, उसे कारक कहते हैं। आइए हम पेज नंबर थर्टी वन देखते हैं। जिन चिन्हों द्वारा संज्ञा या सर्वनाम का संबंध क्रिया या वाक्य के अन्य शब्दों के साथ प्रकट होता है, उसे कारक चिन्ह कहते हैं। कारक चिन्ह को ही परसर्ग कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ देखेंगे पिछले पृष्ठ तीस पर लिखे वाक्य पर पुनः विचार करेंगे हम। यहाँ पर प्रश्न दिया है, उत्तर दिया है, कारक है और उनके चिन्ह दिया है। प्रश्न क्या क्या कर रहा था, फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, जाने का काम किसने किया? उत्तर है यहाँ रिक्शा चालक ने। कारक कौन सा कारक है, कर्ता कारक, और इसका चिन्ह क्या है, ने। सेकंड क्वेश्चन है, क्या लाया? उत्तर है बच्चों को। कारक है कर्म कारक और चिन्ह क्या है, को। किससे लाया? उत्तर है रिक्शा से। कारक है करण कारक और चिन्ह है से के द्वारा या साधन। किसके लिए लाया? पढ़ने के लिए। और यहाँ कारक क्या है, संप्रदान कारक है और चिन्ह क्या है, के लिए को। कहाँ से लाया? घर से। तो यहाँ कारक क्या है, अपादान कारक है और इसका चिन्ह है से अलग होने के अर्थ में, ठीक है। अब छठवां क्वेश्चन है, किसके घर से लाया? उसके। यहाँ है संबंध कारक, मतलब एक दूसरे से बता रहे हैं कि मैं उसके घर से लाया। तो यहाँ पर इसका चिन्ह क्या है, का, की, के। कहाँ लाया? विद्यालय से, अधिकरण कारक में पर।
हरे आ, अरे यह किसे लाया? बच्चों को। संबोधन कारक है, यहाँ इसका चिन्ह है हे अरे, ठीक है। यहाँ कारक के भेद दिए हुए हैं। कारक के आठ भेद होते हैं। पहला पहला कारक है कर्ता कारक। अब कर्ता कारक का अर्थ क्या होता है? काम करने वाला, ठीक है, करने वाला या काम करने वाला। तो यहाँ क्या दिया हुआ है? संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से कार्य के करने वाले का बोध हो उसे कर्ता कारक कहते हैं। कर्ता कारक का चिन्ह होता है ने, ठीक है, है। जैसे दिया है नीरज ने पत्र लिखा, तो यहाँ पर क्या हो रहा है? काम कर रहा है, ठीक है, काम नीरज ने क्या काम कर रहा है? यहाँ पत्र लिख रहा है। सेकंड कारक होता है कर्म कारक। अब कर्म कारक क्या है? कर्ता द्वारा की गई क्रिया का फल जिस पर पड़ता है उसे कर्म कारक कहते हैं। कर्म कारक का चिन्ह को है। कुछ विशेष परिस्थितियों को छोड़कर सामान्य इसका प्रयोग नहीं होता है। जैसे पायल पुस्तक पढ़ती है, है ना, तो यहाँ पर आ, कर्म चिन्ह नहीं लगा है, कर्म कारक का चिन्ह को नहीं लगा है ना। अब आ जाते हैं थर्ड पॉइंट है कारक करण कारक। अब यहाँ क्रिया के करने के साधन को करण कारक कहते हैं। क्रिया के करने के साधन को करण कारक कहते हैं। कर्ता जिसकी सहायता से कार्य करता है उसे साधन को उस साधन को करण कारक कहते हैं, ठीक है। आइए हम पेज नंबर थर्टी टू देखेंगे। करण कारक का चिन्ह से है, किंतु द्वारा के द्वारा किंतु द्वारा के साथ के द्वारा चिन्हों का प्रयोग भी किया जाता है। जैसे हम कानों से सुनते हैं, आर्यन बस द्वारा स्कूल जाता है। तो ये कौन सा कारक था हमारा? करण कारक था, ठीक है। अब आइए हम संपादन कारक देखेंगे। कर्ता द्वारा कर्ता द्वारा जिसके लिए कोई कार्य किया जाता है या जिसको कुछ दिया जाता है उस संज्ञा या सर्वनाम को संपादन कारक कहते हैं। संपादन कारक में को के लिए हेतु चिन्हों का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। मतलब जिसके द्वारा काम किया जाए या आ, कुछ दिए जाए या संपादन, यह संपादन कारक कहलाता है। जैसे यश ने सतीश को पेन दिया, तो यहाँ पर क्या है? संपादन मतलब एक दूसरे को आ, के आ, काम किया जाए, मतलब दूसरे के लिए काम कर रहा है, उसको पेन ला के दे रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर है पांचवा पॉइंट अपादान कारक। अब अपादान कारक क्या है? जिसके द्वारा जिस जिससे कोई वस्तु अलग होती है वहाँ अपादान कारक होता है। इसका कारक चिन्ह से है। जैसे भोला अंकित से तेज दौड़ता है। तो यहाँ क्या अपादान मतलब अलग हो रहा है ना? भोला अंकित से तेज दौड़ा है, भोला पीछा हो, पीछे रह गया और अंकित आगे निकल गया तो वो क्या हो गया, उससे पीछे रह गया, है ना? तो वो हो गया अपादान कारक। अब आ गया संबंध कारक। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से संबंध प्रकट होता है उसे हम संबंध कारक कहते हैं। संबंध कारक के चिन्ह का, की, के, रा, री, रे, ना, नी, ने आदि हैं। जैसे कृष्ण की बांसुरी सुप्रसिद्ध थी या फिर मधु के पिता डॉक्टर। यहाँ संबंध बता रहे हैं, कृष्ण और बांसुरी का संबंध है, ठीक है। अब आ जाते हैं अधिकरण कारक में। अधिकरण कारक क्रिया के आधार को अधिकरण कारक कहते हैं। इसके चिन्ह में पर है, है ना, मैं या पर। जैसे चिड़िया डाल पर बैठी है, तो यहाँ पर क्या है ये पर, ठीक है। अब आ जाए यहाँ पर आठवां संबोधन कारक। क्या संबोधन कारक? संज्ञा के जिस रूप से किसी को बुलाया जाए, संबोधन क्रिया किया जाए या आकर्षित किया जाए, उसे हम संबोधन कारक कहते हैं। जैसे है इसके चिन्ह है ओ, अरे, अरी आदि, है ना। जैसे अरे मित्र यहाँ आओ, यहाँ पर क्या संबोधन कर रहा है? अरे मित्र, अरे जो शब्द है वो संबोधन का चिन्ह है और उसे वो बुला रहा है, तो यहाँ आओ। तो ये क्या था हमारा संबोधन कारक था। तो आज हमने रीड किया है पाठ सात सम कारक, ठीक है। तो आज का होमवर्क है आपका कि आप इन क्वेश्चनों को करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। दिए गए प्रश्नों के उत्तर, ये होमवर्क है। Bye bye student.